दुनिया का आठवा अजूबा बना स्टैचू आफ यूनिटी SCO ने स्टैचू आफ यूनिटी को दुनिया के आठवे अजूबे में शामिल किया अब SCO भी स्टैचू आफ यूनिटी का करेगा प्रचार जी हाँ हम वही स्टैचू आफ यूनिटी की बात कर रहे हैं जैसके बनने पर कॉंग्रेस समेथ तमाम विपक्ष सवाल उठा रहे थे लेकिन आज वही स्टैचू आफ यूनिटी भारत की पहचान बन गई है Statue of Unity का नाम दुनिया के आठवे अजूबे की लिस्ट में शुमार हो गया है आठ देशों के अंतरराष्ट्य संगठन शंहाई कोपरेशन और्गनाइजेशन यानि S.C.O. ने दुनिया के आठवे अजूबे के रूप में Statue of Unity का नाम शामिल किया है गुजरात के नर्मदा जिले के किवडिया में इससेद Statue of Unity को S.C.O. के आठ अजूबों में शामिल किया जाना देश के लिए गर्व की बात है ये प्रतीमा बीटे एक साल में ना सर्फ भारत की पहचान बनकर उभरा है बलके इस प्रतीमा के कारण यहाँ आसपास के इलाकों में रोजगार के अफसर भी बढ़े है Statue of Unity के बने महज एक साल कुछ महीने हुए है लेकिन इतने कम समय में दुनिया भर में अपनी पहचान बना ली है ताइम मैग डीन ने Statue of Unity को दुनिया के सौ सबसे महान अस्थानों की सुची में पहले ही शामिल कर चुका है यही नहीं Statue of Unity ने महज एक साल में ही अमेरिका के Statue of Liberty को भी पीछे छोड़ दिया है